असलाम अलेकुम गिल्स होप यू अलेकुम वेल्कम तो माय यूटुब चैनल ब्यूटी बैनिसा कैसे हैं आप सब लोग इतने लंबे गैप के बाद एक वीडियो शूट कर रही हूं और पोस्ट कर रही हूं इस पे आप लोगोंने देरो धेर साब का प्यार से मुझे आप ल कि इस बीडियो बहुत इंफरमेटिब होने तो वीडियो को देखेगा एंड तक बहुत से हैंप लोगों के प्यारे परे कृस्टिंस जो थे के त्रूट दू रहे मुझे और मैं कहां पर थी मुझे मेरी हल्थ को क्या है क्या मसमतायल मैं इस पूरे मंत के अंदर मैंने क्या कौन कौन से प्रॉडेक्स जो है वो हुए तो वीडियो को इन तक देखेगा वीडियो बहुत इंपरमेटिव होने वाली है और अगें चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लो और बेल को हमारी प्यारी सी घंटी को जरूर जाना तक जब हम आपकी घर कि आप लोगों ने इतने प्यारी-पैरे मुझे मेंशेज़े मुझे अप्यारी प्यारी दॉय भूएं भेजी लो भः अब लाities को अप्लिए आप विशाert ऑई मुझे मた्यूंज तो अब इसको प्यार को आख अवे मुझे मैं बेमार थी। सब ने प्यार विजा। मैं इ और मैं आप लोगों को बताती हूँ कि मुझे हुआ क्या था सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मुझे क्या हुआ था और मैं किस तरहां से बिमार हो गई और बहुत से लोगों को नहीं पता तो जनाब हुआ कुछ यूँ था कि मुझे एक स्लाइटली सा फीवर हुआ नॉर्मल सा फीवर हुआ फिरो ठीक हो गया और मुझे सांस का प्रॉब्लम हो गया अब हम लोगों को यह लगा कि क्यूंकि मुझे बच्चपन से हाट का प्रॉब्लम है और मेरा वेट नाइंटी था अफ्टर मन्हा की जो डिलिवरी है उसके बाद क्यूंकि मेरा वेट बहुत जदा गया था इतना कम एज में प्रेग्नेंसी थी बहुत कम एज की प्रेग्नेंसी थी तो इतना आइडिया नहीं था कि क्या खाते क्या पीते कोई गाइड लाइन नहीं थी तो मैंने बहुत जदा पुटाउन कर लिया था आइड दो हुट गया प्रेग्ने दो फिर धाओ प्रेग्नेश ऑप्रेग्नेश नहीं थी दिए लिए लगाया था अजिक क्या आई शुट्टाउन कि अपने जाए वेट लूस करना पड़े गाद ऊपनी केजे बड़ी मिनित की और यह सारा कुछ नहीं जनाब यह था कि वेटलू सीरीज भी एक बनानी है तो वह बिमारी के बीच में रहेगी तो वह आज रहेगी तो चैनल के आप लोगों ने अपडेट एना है और इन्शाला आपको मिलता रहेगा। बात में बात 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 करें कि घान मुझे फील कर behavior हो गया है और भी लोग्चों के अस खो गया था अ कि किष्ट। था इस उन्हेलर यह कर दो पहलेयाAN भी एकशिव कर बत कर लेडा कर था एक पहले है unfortunate मैं थे तेंशने बहुता लेले क्योंकि पेच रखाल ऑगया थे आप सब को ही अब ढ़ता है तो अब को यह रहा था कि रख परीशानी वज़े से बिमार हूं । तेंशने वज़े थे बाइशने वज़े गए था छल रहाा है बाट, बाट, और फिरना नेक्स्त जी, मैं मैं वहा कुछ यह हूं कि मैं भूद बड़ी चोर हूं भाई मुझसे दवाईया नहीं खाय जाती हैं कुछ भी मेरे से मंथली जो supplement होता है विटमीन दी खाने में मुझे दो हफ्ते लग जाते हैं सोचयर महीं चेत बहुत कर फूंग तकक कि मुझेआ कहा कि मुझे फील हो रहा था धरे फृषै के तो कि मुझेन के dife करई करे बड़ी को रही है और इतनie शदीद किसम का बोड़ी पेन था इतना शदीद किसम का कि जब मिन्हा की दफा मेरा C-section हुआ था तो जब ऑपरेट के बाद आपको लाकर वो बेड़ पहंगते हैं ना वो कार्ट कूट के आपको बेड़ पहंगते हैं नेक्स टेए पहर आपने हाथ लाने की जब कोशिश करते हो जिनका C-section होगा है उनको रिलाइस होगा है यू फिल दाट कांड ओ पहर रही थी मैं एक कदम नी उठा पा रही थी वह इतना शदीद बॉड़ पहर था कि आप करवड जो है न में ले रही थी तो एवन मेरे स्टे इस सरह से प्रोपर वे में नहीं आइडिया था तो एनिवेस हम लोगों ने एक जो है नॉर्मन जॉक्टर से बात की और देस्ट सजेस्ट तो में तो गट तो कोविड टेस्ट करोना टेस्ट जिनको कोविड क्या नहीं बता है तो मेरे जो मन्हा के बड़े चाचु उन्हों जो प्रोपर केर वगएरा होती है क्योंकि उने फीवर हो गया था तो हम प्रोपर केर करे थे उनसे मेरू को थोड़ी प्रोपलम हुई और मेरू से मुझ होगी मैं उसको घगी थी शायद आप लोगों में से बहुत लोगों को यादो 14th अगर्ज की नाइट को भी मैंने ला तो उसने तीन दिन में रिकवर कर लिया था और उसकी खांसी वगएर की वज़े से वह मुझ में हाइली अटैक हो गया मुझे इतना ज़ादा सीरिस इस वज़ा से हुआ क्यूंकि मुझे अल्टमा का प्रोब्लम पहले से था तो तो तास वाइ उसने मुझ पर एक हीूज अ तो यू हो जाता है यू कैसे हो गया और मैंने क्या क्या क убий है क्यों कैसे हो गया कैसे क्यूंक्या मैंने फीज हैं चार्ण सीमें का इंतना का यकार को मैंने क्या क्या का थीज करती हूं अभी में क्या क्या देट हेग इंट다 विज hip moment two hai 구att तो हरे ऑंटर तो लिदा करले कर दे मैं बारवर पानी पीरी थी ग्यारा अगस्त को जो मैंने लाइव किया था लास्ट बारवर पानी पीरी थी डील्स का सेशन था तो काफी बोलना पड़ रहा था काफी जादा गैमा गैमी थी पेच पी मार्शाला लोग देख रहे थे तो I just realized कि मेरा सांस फूल रहा है बट मैंने इसको इग्नोर किया फिर तेरा चौदा को जो है तेरा चौदा को जो है तेरा चौदा पार्सल वग्यारा हम लोग ने भेजे उस दिन में बिलकुल ठीक थी और सारा कुछ ठीक ठाक चल रहा था कुछ भी नहीं था मुझे बट इस तरह आप एंड डाउन अपन डाउन इवन मेरा फीवर फेस इतना बड़ा हो गया तो मेरा फेस इतना बड़ा हो गया था लिटरल इतना बड़ा लिप्स इतने स्वेल होगे थे आखे मेरी बिलकुल चाइज जैसी होगी थी I just feel कि मैं अपना फेस पर से टच करती थी तो बहुत है मुझे खारेश और इरिटेशन रहें गया थी तो कि मेरे साथ का पॉजिए बाद के बाद के बाद के रिलाइज वा खेर उसकी आमने क्योड शुरू की भाप लेना गरारे करना गले में खेर पैन नहीं था डे बान पे डे टू पे डे थी पे भी नहीं था दे फो गड़े दे भी हुआ थी नहीं देट इसे जब करते हैं तो दर दोना स्टार्ट वा और वह इतना शदीद बिगड़ा इतना शदीद बिगड़ा के डे फाइफ पर सिक्ष्ट सेवन एट नाइन तन यानिक टेन तक बिल्कुल गले में शदीद वाला था और मैं बार जुश बिमारी टंच उपर से वेट की टंच यह सारा कुछ एक साहती स्ट्रेस एधे देन मैंने अपनी मेरी बहुत अची क्लाइंट है मिक्यास वो दॉक्टर है उनसे बात की उन्होंने मुझे सारा गाइड किया और सारा जो है उन्होंने बताया कि स्ट्रेस नहीं लें रिलाक्स र लेकि लिए खाने की कुछ गन्दी पुरी हर तरह की स्मेल मेरी चली गई थी ठेस्ट थोड़ा सा खराब वह पर टेस्ट गया नहीं था लेकिन स्मेल मेरी टोटली गॉन थी आर डे 28 हो चुका है बट सिल आइक कांट थी आ आँ स्मेल आल स्टाफ स्मेल की तोड़ा आती है क स्मेल सेंस और अभी मेरी 50-60% मेरी वापिस आगी है मुझे सुनिंग लिए कोशिश करनी पड़ती है अभी भी परफ्यूम्स को यह स्मेल हम बट यह के प्रोपर जिसना एक नॉर्मल परसन होता कि कहीं दूर भी खाना पक्रा होता है तो उसे खुश भू आरी होती है वैसी अ हाला कि मुझे उनतिसमा दिन जो हो चड़ जाएगा सुबह उनतिस दिन हो चुके होंगे पॉजिटिव के बाद नेगडिव तो है वो 14 दिन बाद बंदा हो जाता है गर क्यार करें आपको 14 दिन कॉरंटीन रहना पड़ते है करोना में 14 दिन किसी से मिलना जुलना नहीं होत अच्छे वैली वैक्सीन लगवाई होई थी कियाराल होस्पिटल इसलामबाद से हमारे मेल्स जितने भी हैंनोंने वैक्सिनेटिड हुए क्योंकि वाफिस जाते थे तो उन्होंने शुरू में ही वैक्सिनेशन कर वाली और हम सास ही रहे एक ही घर में कॉन्टैक्ट लाइक लग सास ही तरह सेपराइट नहीं है मेरा तो कउंटैक्ट इसलाइक किछन में इनकुरू काम करे थी मिरु को भी देख रहे थी मिरुखा तहीं अच्छा नहीं होता बच्छों में थोड़े बहुत सिंटम ङधाए ला फड़ गला खराब होगया थी तो फोर डिज बच्छे रिकावर कर जाते हैं बढ़ों में यह 14 दिन रहता है जिन्दा 14 दिन के बाद अगर अपनी साधी करते हैं का सक्ता रखने हैं तो चौदा दिन में नेग डिवा जाते हैं यह रही पंदी के अंदर से आप और कि इस पहले डाइट को बहुत दा करने पड़ता है डाइट में आपको फल बहुत खाने होते हैं जूसेज नॉर्मल यखनी वगएरा बहुत लेनी होती है जो अच्छी यखनी होती है यह फिर आपको जो है सूप वगएरा आप इसमें ले सकते हैं यह तो इसकी डाइट होगी दूसरा मेरी स्मेल चली गई थी तो कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था खाने पीने में कुछ भी नहीं अच्छा लग रहा था गला मेरा डे एट और नाइन में इतना ज़्यादा खराब हो चुका था कि मैं लिटली सांस नहीं ले पाती थी ऐसे करने से नाक बंथ थी और ऐसे लगता था मतब मेरा दमाग जम गया सर फट रहा होता था मेरा डे नाइन और नाइन पे बहुत बुरी कंडिशन थी नाक बंथ उठके बैठो बार-बार सांस लेने की कोश़च कुरो सांस जा रही है आटक रही है उखड रही है जीब सी की सिचुएशन थी यार बहुत बुरा टाइम था लाग इसी दुश्मन को भी ना करें मैंने अपनी लाइफ में इतना बुरा फीवर और इतना बुरा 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 कह रही हूँ तो मेरे जैसे बंदे को अगर हो जाए तो अब स्ट्रेस मेरा जाया था में बात कर लेते हैं । जा तर आपको एंटी। ब्राइबियोटिक्ट रेकर्मेंडे करते हैं तब जब लुए और दोशाम और बाकी असोमेक्स का का अक केप्सूल अनीटी वह रेषय के लिए होता है क्या मुझे बहुत गला दर्व था से तीन और और इलेवन पे मैंसे असोमेक्स के केप्सूल बेने कारे थे मैंने तीन से चार कंजिलन के और स्ट्रेपसल्स तो शायद मैंने दस पत्ते खा ली होगे और जुषान्दे की भी मैंने दो डबे पी ली होगे इतना मैंने जुषान्दा पिया और मलठी वाली चाय जो कहवा होता है वो पका के बहुत अधा फाइदे मन वो मेरे लिए रहा जो लुग कहते हैं जे सना मक्ही से होता यह यहीनी होता कुछ भी नहीं है सना मक्ही भी पिया लेकिन चौऌदद इन यह रहा और तभी अधा मेरी जो खराब रही 21ड 21 पे में बिहतर थी but in 20 देश में दिला करना हम जब जए ¿ हम जिरोडी तो गएक से बात करो बिल्कुल अबिलिटी नहीं थी तो 20 दिन मेरे बिल्कुल ऐसे गुज़रे एक और दो दिन मैंने थोड़ा पने आपको टायम दिया थोड़ा सा अपने आपको समझाया कि आपको काम करना है बैक टू वर्ट होना है यह वो 22 दिन के गैप के बाद भी मैंने पना काम दुबारा सब्सक्राइब कर दोक्टर से भी पूछिया कि सेफ नाओ कि मैं लोगों को पार्सल भेज सकती हूं वो फैले गा तो नहीं करोना यह वो तो पहले भी मैं नहीं भेज रही कि बिल्कुल काम से कॉट आप थी लेकिन डॉक्टर ने मुझे का था कुछ भी नहीं होता आप भेज कुरियर काम लेकिन मैं मुनासिब नहीं समझा इस वज़े से में बहुत थोड़ा काम किया जितना कि मेरा कोई हल्प करने वाला जो कर पाता था तो उसका ही मैं वो करती थी तो इतना बहुत बुरे बास दी एक बहुत में क्विस्चिन मेरे जैसी ऑनलाइन सेलर्स होती है य अब हम देके जाता है अभी भी लिटली सरदर्द इतना बुरा स्टार्ट हो जाता है कि यू डूंट गाइस विए पूरी आंख जो इतना बुरी होती है मैं अपनी चेक करने है कि स्केलिंग भी करानी है क्योंकि यह मेरे तीन दान्त हैं यह मेरे अच्छमन में गिर गई थ अगर आपको दांतों की बड़ होता है तो कोविड में आपके टीथ दर्द करने वाले हैं वी रेगळ अगर आपको लाट ना करे अभी किसी घुत पर यह झाब कार इसके इसे सब्सक्राइबाब लाखता है, दान्तों में कुछ चुब रहा है क्योंकि मुझे डान्तों का प्रॉब्म्म मुझे बच्पन से ने बच्पन से अधी इनकी मेरे बाई खेर ले तो गिर गई तो मेरे सामने के दान्तों डेमेज हो गए थे तो पिर मैंने अगे अगे गए गए यह जो एक टीट के कैप लगे लगें तो उनकी स्केलिंग पर दर्द इसमें कभी होता था पर यह पूरे जबडे में दर्द हो रहा था पूरे मुह में तो सूज गे थे मेरे होँ इतने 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 और गूं इतना बड़ा हो गया थक से आपको पिच्टर पर पोस्ट करें यह देखो भई में पूरा भूत बंगला लगे हूं अभी भी मेरा फेस जो है वो फुपी सा अजीब सा हुआ है कि मुझे लगते है जैसे मैं बहुत ज़दा ऐसे जीब सी हो गई हूँ आफर दा कोविड लाइक मेरी स्किन बड़ी ज़ करें दूसरा सुप और यखनी पर बंड़ी जिन्दा रहने बंड़ी की स्किन का क्या हुआ है यहां से मुझे रिलाइज हो था कि मेरे पोर्स बड़ी उपन होगे हैं अभी मैं चुछ भी अप्लाइए लगा बागा तो यहां पर जो बागा है यहां पर जो डार्क शरकल्स पड़ गये थे और यहां पर फाइन लाइन जितनी जादा प्रोमेनेंट हो गई थी बट मैंने पर इनको क्योर किया मैं बिलके प्रोड़क भी दिखा देती हूं मुझे बहुत अच्छा लगा यह बाइव एक्वा का यह रोल ओन सिरम बहुत एफेक्टिव रहा मेरे लिए अगर फुल मन्त जब मैं थोड़ा बहुत रिकवर कर रही थी तो मैंने तब यह यूज किया और इसने मुझे बहुत अच्छा बैने पिट दिया और इसके लावा मैं ने जो प्रोड़क यूज किया वह ने यूज किया यहां पर मैं दिखाती हूं आपको यह वाला टोनर इससे बहुत अच्छे कंट्रोल हो गए थे और उसके बाद जो मैंने सिर्म यूज किया वह मैंने यह वाला किया अगर यह वेलिबल ना हो तो आप लोग कोई भी हाईलारनिक सिर्म ले सकते हैं तीन प्रोड़क्स एज लाइफ सेवियर आफ्टर दाट के मैं बिमार होके उ जो मतब आयस सिर्म है वह मैंने अभी रिसेंटली सब्सक्राइब तो जणाब इन जिनों में चया किया मैंने क्या क्या हुआ इसके बीमारी में से उठी तो उसके बाद काम बैकप सटाट किया मैंने जन्य बनी पेज़ पर अपने पेज को अट्रुप दिखाना चाहिए तो इस आप जो खालता है तो पीजेड हो एकgon आप्टुडट ऑगा पर यूट्वरी तेह होता है यहां साथी आप मेरा डेखा होगा थे प्र मैंने 20 दिन की बिमारी देखी है I realized I want कि मेरे अपने सर्दर्द होता था और आप यकीन करें मेरे इतने बालों से मेरे इतनों से बाल रगें इतना हेर फॉल हुआ है मुझे 22 दिन के अंदर इतने इतने बाल उतरना शुरू है इस बिमारी की वज़ा से जर्द इतना शदीद होता है और कमजोरी की वज़ा उतरते हैं जरूरी नहीं आप कंजोरी से मुराद आपके अंदर हार्मोनल बैलन्स हो जाता है आपकी डाइट डिस्टर्ब जाती है तो मेरे बाल लिटल ही अभी मैंने खोले निए क्योंके पंखा चल रहा उड़ा जाते ह पालों कि Бालों की बोथ बोरा हालवा स्किन का बहुत बुरा हालवा गाली ने खोलिस खुदा andare नी केर केरें अपनी लिटल क्रीडिकल लुब। तो छोजिए बीमारों बेटनी है से बीज में स्ट्रेसा करण। अब आप का डियाट प्लान दीचंग कर करोंगे के बीमारी के उठने के बाद सब्सक्रान करने किया क्या खर ऺरी और क्या पी चुक्राइब उससे मिज़े बहुत अच्छा आनरजी मेंटली बहुत मेरा स्ट्रेस आउट हुआ अभी भी वही हलात हैं पेच के वही सब बहुत पॉजिटिव आया मेरे अंदर चेंज और सबसे बड़ा चेंज नमाज मैं यही बोलूँगी क्यूंकि हम लोग ऐसा मुसलिम इतने जादा इसलाम से दूर हो चुके हैं अभी भी आ पर चेंज तो हम लोग जितना जादा उसकी तरफ मतवज़ होंगे उतना जादा बेतर है नमाज पढ़ें कुरान पढ़ें हैं मैं तो फजर की नमाज लाजमी पढ़ती होती हूं क्यूंकि शूरू से मेरा काम नाइट का है क्यूंकि मेरा नाइट में सेशन होता है तो लड तो अपने आपको पाक साफ रखने का से जादा अच्छा तरीका कोई नहीं हो सकता कि हम पांच वक्त की नमाज पढ़ें और जितनी भी ब्लॉगर्स इंफ्लूंसर या जो भी हैं मैं उन सबसे भी बल्के अगर कोई मुझे देखे होई रिक्वेस्ट है कि आप लोग पॉजिटिविटी को स्प्रेड किया करें ना कि नेगडिविटी को नेगडिविटी फेमिनिजम एक हद तक होना अच्छी बात ह कोई बा distinguished कोई पहुंचाने की खुशिश करे़ और मैं न चाहूं तो कोई भी उसको पहुसान nesscott में पूरी मैंना चाहूं तो कोई बंदा उसके नुपसान देश सकता, तो that's very be honest सही बात है, कि हम लोग बड़ा साथ सोचना शुरू कर देते हैं, यार के मेरा पे एज को मसला हो गया, मैं अपनी बात करूँगी, मेरी जिन्दगी में ये खराब हो रहा है, ये खराब हो रहा है, क्यों हो रहा है, मेरी जिन्दगी में ऐसा क्यों नहीं है, वैसा क्यों नहीं है, अपना घर क्यों नहीं है, मेरे पास ये क्यों नहीं है, वो क्यों नहीं है, यार देखो जितना आपका नसीब है, उस पर सबर करो, खुश रहो, हर लम्हा खुब सूरत है मैंने अपनी बिमारी में रिलाइस किया कि कल है परसो नहीं है आज हैं कल नहीं है तो जिंदगी तो यही है मतलब यही है लिटली यही है यार तो एक तूसरे को तकलीफ ना पहुंचाओ रिष्टों को दराडों को खतम करके प्यार महबत को स्प्रेट करें होती है बहुत सी有गने होती है हर एक गर के मस्साइल अपने अपने होते है तो पॉजिटिव फि Dude से सोचें तो दाइर्ट अस सबसे बड़ी बिमारी हमारे दिमाग में है कुरोना से भी बड़ी बिमारी के जैलिसी बट लोग करते है किसी को खुछ नहीं देख सकते हैं बद्धु आएं और यह वह तवीज धा गए यह शुरू हो जाते हैं मारे पाकिस्तान में तो उदा का वास्त है इस चीज को फटम करें पॉजिटिविटी फिलाएं मौत का वक्त मुकरर है और वह किसी भी बगता सकती है और बिमारी से अपने बच्चों को बच्चाएं और यही आज मैं कहना चाहरी थी और दूसरी बहुत बात आज किस वीडियो को एंड करने से पहले कहूंगी कि अपने आपको साफसुत्रा जुरूर रखा करें कुछ लड़किया अपनी केर नहीं करती हैं अपनी स्किन के अपने वालों की अपने कमेंट में जुरूर बताने हैं कि आप मेरा जो है क्या वीडियो में देखना चाहते हैं मेरा कौन सा कॉंटेन देखना चाहते हैं और मैं स्टार्ट करी हूं जो मैंने एक मन्त पहले आप लोगों से वादा किया था कि वेट लूस सीरीज आप लोग के साथ कि मैंने करना है आपने भी करना है हम लोग मिलके करते हैं तो वह अब हम स्टार्ट करें डेली की अपलोडिंग होगी और डेली का आपको इसाथ बातचीत गप्षप होगी और उसमें आप करना सोचते हो तो यह मैंटली गेम है आपकी आप लोगों को जरूर करना चाहिए बहुत सी बीमारियों से बड़ी सांस की बिमारी जो कि मैं सह रही हूं अभी तो मैं क्यों हो गई हूं लेकिन जब आपको सांस का प्रॉब्लम स्टार्ट होते हैं बहुत बुरी हालात होते है तो इंशाला इंशाला नए वीडियो साती रहेंगी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें बिल्कुल मत भूलें तो बेल आइकोन को प्रेस करें अपना बहुत दख्याल रखें मिलते हैं नेक्स वीडियो में यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में बताएगा और मैंने आपसे शेयर कर ली और मैंने सोचा भी था कि मैं आपसे जरूर बात करूंगी इस बारे में तो लिटरली आज मैंने कर ली फाइनली और थैंक्यू सो मच पूर दा यूज लाव और इंस्टाग्राम की आईडी मेरी उपर मेंशन है आप लोग मुझे फॉलो कर लें व मेरी कप्रों की कलेक्शन, जूर्री की कलेक्शन, मेकप की कलेक्शन तो यह सारी सुझे में आपको जुरूर बताऊंगी नेक्स वीडियो में इंस्टापी मुझे फोलो कर लें और एक और इंपॉर्टन बाग के इंस्टा के गिव अब पेंडिंग है मैंने पोस्त लगाई अब ही तक कर रही है मैंने वह गिव अनाउंस नहीं किया तो इंशाला एक से दो दिन के अंदर मैं विनर अनाउंस करूंगी और इंस्टा अगर आपने उसमें हिसा लेना है अभी ले सकते हैं क्योंकि इतने साथ मेंबर होते उतने साथ मजा आता है तीन विनर्स करूंगी पहले मैंने करना ता मैं तीन करुंगी तीन मिनर्स को सी भी कॉस्माटिक के तीन पर अब शायं गे इट्स नौल ज़ीन को स्पांसर नहीं कर रही subscribe to my channel and follow me on instagram also चल्टी जाओ